गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपकी क्लासेस चल रही है DSSSB की, जिसके अंदर हम कुछ ग्रेजुएशन के पार्ट लेके आए हैं, ग्रेजुएशन के टॉपिक्स जो आपके पेपर में आते हैं। इसकी हमने फर्स्ट वीडियो बनाई थी जिसके अंदर हमने परमुटेशन ग्रुप का फर्स्ट पार्ट किया था, जिसके अंदर हमने सीखा था कि परमुटेशन ग्रुप में हमारे पास कैसे उसे सोल्व करना है, कैसे उसकी प्रोडक्ट करनी है, आइडेंटिटी जो परमुटेशन है वो कौन सा होता है हमारे पास, इनवर्स कैसे होता है, और जब ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करती हैं तो हमारा परमुटेशन जो है वो परमुटेशन ग्रुप बन जाता है। एक चीज का ध्यान रखेंगे हम इसके अंदर कि हमारे पास अब ये जो परमुटेशन है ये हमारा प्लस वन वाला परमुटेशन नहीं है। प्लस वन के अंदर हम जो एलिमेंट्स होते हैं उनकी अरेंजमेंट सीखते हैं परमुटेशन के अंदर, और ग्रेजुएशन में जो ये परमुटेशन है ये एक तरह की हमारे पास मैपिंग होती है, जो चीज हम पहले कर चुके हैं सारी। यहाँ पे जैसे दो फंक्शन, दो हमें सेट दिए हुए हैं, खुद का खुद ही सेट होना चाहिए, जिसकी जो मैपिंग है वो वन वन होनी चाहिए और ऑन टू होनी चाहिए। तो इस मैपिंग को क्या कहा जाता है, परमुटेशन कहा जाता है। तो ये चीज हम परमुटेशन की कर चुके हैं सारी। अब इसके बाद हमारा सेकंड टॉपिक आता है परमुटेशन का, साइक्लिक परमुटेशन। जैसा कि आपको नाम से ही दिख रहा है कि साइक्लिक, साइक्लिक का मतलब क्या होगा कि साइकिल चल रही है, एक चीज के बाद हमारी दूसरी चीज आ रही है। तो साइक्लिक परमुटेशन भी इसी तरीके से होता है। इसकी डेफिनेशन काफी बड़ी है, मैं उसको समझा रही हूँ, बस आपको समझ लीजिएगा। यहाँ से परमुटेशन, साइक्लिक परमुटेशन क्या कहती है, सबसे पहले जैसे हमारे पास जो है नंबर्स हो गए कि n हमने ले लिया कि n numbers को हमने अरेंज करना है। कोई भी परमुटेशन दे दी आपको जो कि आपकी कितने की है, n की है, n element की है, पर आप उसमें से सिर्फ अरेंज जो है वो m numbers को करना चाहते हैं, m को करते हैं। जैसे अभी ये आपके सामने एक एग्जांपल है जो हमने सिक्स परमुटेशन ली है, जिसमें से हम जो है वो चार ही एलिमेंट को क्या कर रहे हैं, अरेंज कर रहे हैं। तो वो चार एलिमेंट किस तरीके से अरेंज होते हैं, एक जो एलिमेंट है वो अपने अगले एलिमेंट को क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। जैसे ध्यान देंगे, वन जो है वो टू पे जाता है हमारा, टू जो है वो फोर पे जा रहा है, फोर थ्री पे, और थ्री वापिस से किसके ऊपर आ गया हमारा, वन के ऊपर। मतलब कि वन से हम टू पे, टू से फोर पे, फोर से थ्री से, एंड थ्री वापिस किस पे आ गया, वन पे। तो एक कंप्लीट सर्कल कंप्लीट हो रहा है हमारा। इसी वजह से इस परमुटेशन को क्या बोला जाता है, साइक्लिक परमुटेशन। और जिन्हें हम अरेंज नहीं करते वो जो एलिमेंट है वो एज it is रह जाते हैं। जैसे फाइव की मैपिंग फाइव के ऊपर और सिक्स की मैपिंग सिक्स के ऊपर। तो इस तरीके से जो मैपिंग होती है उन्हें क्या कहा जाता है, साइक्लिक मैपिंग कहा जाता है। और शॉर्ट फॉर्म में इसको आप लिख के दे सकते हैं आपको वन टू फोर थ्री।
यहाँ से। तो इस साइक्लिक इसी से आप समझ जाओगे कि वन की मैपिंग टू पे करनी है, टू की मैपिंग फोर पे, फोर की थ्री पे एंड थ्री लास्ट वापस आ जाएगा हमारे वन के ऊपर। और जब फोर और फाइव फाइव की और नहीं की तो वो एज इट इज आ जाएंगे फाइव एंड सिक्स। तो ये हमारे पास होगी परमुटेशन किसकी, सिक्स एलिमेंट की। क्लियर हो जाएगा आपको यहाँ से। साइक्लिक परमुटेशन क्या कहता है, टोटल नंबर में से कुछ एलिमेंट को इस तरीके से अरेंज किया जाए कि हर एलिमेंट अपने अगले एलिमेंट को क्या करता जाए, फॉलो करता जाए, और जो बचे हुए एलिमेंट है वो खुद के ऊपर ही रहे। उस परमुटेशन को क्या कहा जाता है, साइक्लिक परमुटेशन कहा जाता है। अब साइक्लिक परमुटेशन के ऊपर देखें यहां से, जैसे इसके अंदर आ गया multiplication of the cyclic permutation. Cyclic permutation की प्रोडक्ट पूछ लेता है आपसे। प्रोडक्ट करना आपको मैं क्लास उसमें अपने क्लास में सिखा चुकी हूं। आज हम प्रोडक्ट करेंगे साइक्लिक की। तो सबसे पहले तो लिखना कि कितने का है हमारा परमुटेशन, देखेंगे हम। सबसे पहले देखते हैं परमुटेशन। तो परमुटेशन जरा ध्यान दो भाई, किसका है हमारे पास, पी सिक्स का। तो हम नाम दे देते हैं जरा, इसे एफ नाम देते हैं। कितना है, वन टू थ्री। तो लिखोगे कैसे परमुटेशन में, one two three four five six, ये आ जाएगा। अब मैपिंग क्या दी हुई है, वन मैपिंग थ्री पे जाती है, तो वन जो है वो थ्री पे, यहाँ सॉरी भाई टू है, मेरे वो नहीं हुआ, एक बार फिर से लिखते हैं इसको हम जरा ध्यान से। सिक्स के है तो पहले सिक्स एलिमेंट लिखो, one two three four five six. अब वन की मैपिंग हमारी टू पे है तो टू लिखेंगे, टू से थ्री पे जा रहा है तो थ्री पे आएगा, और थ्री वापिस किसके ऊपर हो जाएगा, वन के ऊपर। तो जो साइकिल है वो हमें सिर्फ किसकी दी हुई है, वन टू थ्री की। तो वन से टू पे, टू से थ्री पे एंड थ्री से वापिस वन पे। अब इनकी नहीं बताई गई है तो फोर फोर पे रहेगा, फाइव फाइव पे, देन सिक्स सिक्स के ऊपर। सेकेंड मैपिंग अपने को जी दी जिसकी साइक्लिक बताई गई है फाइव सिक्स फोर वन। तो लिखें इसको one two three four five six. आप जरा देखें फाइव सिक्स पे, तो हमारा फाइव कहाँ है, ये रहा भाई। तो फाइव जो है वो किस पे हो गया, सिक्स पे। सिक्स फोर पे तो सिक्स फोर पे, फोर वन पे, देन वन पे, और वन वापिस किस पे आ जाएगा हमारा, फाइव पे। यहां से साइक्लिक देखेंगे, फाइव जो है वो सिक्स पे जा रहा है, सिक्स फोर पे, फोर वन पे एंड वन वापिस किस पे आ जाएगा, फाइव पे। थ्री और टू की बात नहीं की गई है तो टू एज इट इज रह जाएगा, then three as it is. ये तो हमने सिखाया जो साइक्लिक है उसे खोलने का तरीका। अब इसकी प्रोडक्ट करने के लिए कह रहा है तो एफ ओ जी अगर हम करें यहाँ से तो बताया था आपको, प्रोडक्ट आप लिख देंगे यहाँ से one two three four five six, last वाले सेट से चलेगा हमारे पास। तो जरा देखें कौन सा एलिमेंट किसके पास जा रहा है, ध्यान दे भाई। वन से स्टार्ट किया हमने, वन जो है वो हमारा जाता है फाइव पे, तो फाइव यहाँ से फाइव पे, तो रिजल्ट क्या आया भाई, फाइव। सेकंड देखेंगे, सेकंड टू यहाँ से हमारा जाता है टू पे, देन टू किस पे जा रहा है, थ्री पे, तो रिजल्ट आ गया हमारा थ्री। नेक्स्ट क्या आता है हमारे पास, थ्री जो है वो हमारा थ्री पे जा रहा है और थ्री वन पे, देन वन आंसर आ जाएगा। उसके बाद हम कहाँ पे जाएं भाई, फोर जो है वो हमारा वन पे और वन जो है वो टू पे, देन टू आ जाएगा। फाइव के लिए देखेंगे भाई मैपिंग कहाँ जा रही है, जरा देखें। फाइव जो है आपका वो जा रहा है आपका सिक्स पे और सिक्स सिक्स पे, तो रिजल्ट सिक्स आ गया। सिक्स जो है वो फोर पे और फोर फोर पे, देन फोर आ गया। क्लियर भाई? प्रोडक्ट की है हमने एफ ओ जी की, एफ ओ जी की लास्ट से चेक करेंगे ध्यान से। वन जो है वो फाइव पे, तो इसमें फाइव देखो, फाइव का रिजल्ट फाइव है। टू टू पे तो टू का रिजल्ट थ्री है। थ्री थ्री पे देन थ्री का रिजल्ट वन है। फोर वन पे देन वन का रिजल्ट टू है। फाइव सिक्स पे तो सिक्स का रिजल्ट सिक्स है। सिक्स फोर पे तो हमारे पास फोर का रिजल्ट जो है वो कितना है, फोर है। तो ये हमारे पास साइक्लिक बन गई है यहाँ से। तो जरा इसमें चेक करें कि क्या ये भी एक साइक्लिक फॉर्म बन रही है हमारे पास। यहाँ वन था हमारा, ये फोर वन पे गया था तो वन हमारा टू पे जा रहा था। देन तो जरा देखें इसमें साइक्लिक वन से स्टार्ट करते हैं। वन हमारा फाइव पे जा रहा है भाई, फाइव हमारा सिक्स पे जा रहा है, सिक्स हमारा फोर पे जा रहा है, फोर जो है वो टू पे जा रहा है, देन टू जो है वो हमारा थ्री पे और थ्री वापिस किसके ऊपर आ रहा है, वन के ऊपर। तो एक नई साइक्लिक मिल गई हमें one five six four two three. इसकी अरेंजमेंट को आप कैसे भी कर सकते हैं, बीच में से कहीं से भी साइकिल उठा सकते हैं। अब मैंने ये वन से काउंट करना शुरू किया, कोई जरूरी नहीं है आपका जो ऑप्शंस मिले आपकी ही साइक्लिक में मिले, पर नंबर्स जो है आगे पीछे वो चेंज नहीं होंगे। जैसे अब इसी साइकिल को दूसरी फॉर्म में आप क्या लिख सकते थे, ध्यान दो भाई। अब जरूरी नहीं है आपने वन से ही इसे काउंट करना शुरू करना है, आप इसको थ्री से शुरू कर सकते थे। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, थ्री। थ्री हमारा किसके ऊपर जा रहा है, वन के ऊपर। वन किस पे जा रहा है हमारा भाई, फाइव के ऊपर। फाइव जा रहा है सिक्स पे, सिक्स जा रहा है फोर पे, फोर जो है वो हमारा टू पे, टू हमारा थ्री पे, और थ्री यहाँ से टू जो है वो वापस हमारा आ गया थ्री पे। तो देन साइक्लिक कंप्लीट हो गई हमारे पास। ठीक है, तो आप कैसे भी लिख सकते हो, जिस पॉइंट से आप उठाओगे किसी से, पर साइकिल जो है वो चेंज नहीं होगी। तो यहाँ से हमने किया साइक्लिक और उसकी मल्टीप्लाई।
नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर हम इनवर्स ऑफ साइक्लिक परमुटेशन। अब आपने पहले वाले में देखा था कि सिंपल परमुटेशन के अंदर आप क्या करते हो भाई, सिंपल परमुटेशन में मैंने बताया था आपको, ऐसे अगर हमारे पास है तो वहां पे अगर हमारे पास वन टू थ्री फोर है और इसकी मैपिंग दे रखी है टू थ्री वन फोर ऐसे कुछ भी दे रखी है, तो अगर इसका इनवर्स करते हैं यहां से ये चीज, तो इसका अगर हम इनवर्स करें तो उसके अंदर इनवर्स में हमने क्या किया था, जो हमारी सेकंड रो है वो फर्स्ट में कन्वर्ट हो जाती है और फर्स्ट जो है वो सेकंड में, बल्कि two three one four one two three four. तो ये हमारे पास थी सिंपल के लिए। अब हम करते हैं साइक्लिक के लिए। तो साइक्लिक के अंदर क्या किया जाता है भाई, कहता है कि अगर आपकी साइक्लिक दी हुई है A one A two A three A N तक, तो जब आप इसका इनवर्स करेंगे तो इनवर्स करने के लिए आप इस पे क्या लगा देंगे, इनवर्स का सिंबल। और इनवर्स करते ही यहां से इसके बाद ये ए एन है, यहाँ पे एक एलिमेंट हो रही है हमारे पास जैसे लास्ट वाला ए एन, तो जब इसकी साइक्लिक करेंगे, इनवर्स करेंगे तो चेंज हो जाएगा, लास्ट वाला जो है वो सबसे फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा और जो फर्स्ट वाला है वो सबसे लास्ट में। जैसे अगर किया गया वन टू थ्री फोर ऐसे कुछ भी, एफ है ये हमारा, और आप इसका इनवर्स करना चाहते हैं और साइक्लिक के अंदर तो फोर थ्री टू वन के अंदर आ जाएगा। That's clear. क्या करना है हमने, ध्यान रखेंगे, सिंपल अगर आपको परमुटेशन दी गई है तो फर्स्ट रो सेकंड में, सेकंड फर्स्ट में कन्वर्ट हो जाती है। इसके अंदर अगर हमने करना है इजी तरीका, आपको लिखना नहीं पड़ेगा पूरा साइक्लिक, डायरेक्ट ही बस लास्ट से आप किसके ऊपर आ जाओगे, फर्स्ट के ऊपर आ जाएंगे। इसके बाद आता है हमारे पास इसके अंदर, जैसे अब ये दिया हुआ है हमारे पास एग्जाम्पल दिया एक, यहाँ से मैपिंग टू थ्री, अगर आप इसको लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे भाई, यहाँ से लिखें अगर तो one two three four five six तक दे दिया। अब साइक्लिक देखें, टू जो है वो थ्री पे, तो ये थ्री आएगा, थ्री फोर पे, फोर फाइव पे, फाइव सिक्स पे, यहाँ से, और सिक्स वापिस किस पे हो जाएगा, टू पे। वन की कोई बात नहीं कही गई तो वन को एज it is लिख देंगे। अब आप ये लिखना नहीं चाहते, डायरेक्ट इनवर्स फाइंड करना चाहते हैं तो बस सिंपल आपने क्या करना है, लास्ट से स्टार्ट कर देंगे, six five four three two, तो ये आपकी साइक्लिक का इनवर्स आ जाएगा। एक चीज का ध्यान रखेंगे कि हमारे पास एफ जी की प्रोडक्ट का अगर हम इनवर्स करते हैं तो सेकंड जो परमुटेशन है वो फर्स्ट नंबर पे आ जाएगी और फर्स्ट की जो है वो हमारे पास सेकंड पे आ जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद आ जाता है जो साइक्लिक है उनके कुछ नाम है हमारे पास, तो वो नाम क्या क्या है? ट्रांसपोजिशन। ट्रांसपोजिशन किसे कहा जाता है? जिस साइक्लिक के अंदर द साइक्लिक लेंथ जो है उसकी हमारे पास जो लेंथ दी हुई है, जो साइकिल लेंथ है वो कितने एलिमेंट की हो? टू एलिमेंट की हो। जिसकी लेंथ कितनी रहेगी हमारे पास? सिर्फ टू एलिमेंट की रहेगी। उस परमुटे-, साइक्लिक परमुटेशन का नाम क्या कहा जाएगा? ट्रांसपोजिशन कहा जाएगा। जैसे ये एग्जांपल दिया है वन थ्री, तो वन जो है वो थ्री पे जा रहा है और थ्री वन पे, टू और फोर एज इट इज हो गए हमारे पास। तो जिनकी लेंथ जो है क्या रहेगी हमारे पास, जो ऑर्डर जो है वो कितना हो? टू, तो उसे क्या कहा जाएगा? ट्रांसपोजिशन कहा जाएगा। फिर हमारे पास आ जाती है आइडेंटिटी। आइडेंटिटी के अंदर क्या हो जाएगा? सिंपल सी बात है भाई, जो हमारी लेंथ है वो कितने की हो जाएगी? वन की हो जाएगी। वन का मतलब क्या हो गया भाई? एक एलिमेंट एक के पास ही जा रहा है। अब ये दे दिया वन टू थ्री फोर, तो वन वन पे, टू टू पे, थ्री थ्री पे। अब इसको लिखना चाहो तो वन टू थ्री फोर ऐसे लिखा जाएगा कि भाई जो एक एलिमेंट है वो सिर्फ किसके पास जा रहा है? एक ही एलिमेंट के पास जा रहा है। उसके बाद आ जाता है हमारा डिसजॉइंट साइक्लिक। डिसजॉइंट साइक्लिक क्या होता है? दो ऐसे साइक्लिक डिसजॉइंट कहलाएंगे हैव नो कॉमन एलिमेंट, जिन डिसजॉइंट का कोई भी कॉमन एलिमेंट ना हो। जैसे ये एग्जांपल है one three four two five seven, इनमें कोई भी हमारे पास कॉमन एलिमेंट नहीं है, तो ये दोनों एक दूसरे के क्या है? डिसजॉइंट। यहां से आपको एक प्रॉपर्टी भी मिल जाएगी। परमुटेशन में पीछे में मैंने आपको करवाया था कि एफ ओ जी कभी भी बराबर नहीं होता आपका जी ओ एफ के, पर अगर आपकी साइक्लिक डिसजॉइंट है तो आपका एफ ओ जी जो है वो इज इक्वल टू हो जाएगा जी ओ एफ के, यहाँ से, ठीक है। डिसजॉइंट की ये प्रॉपर्टी हो जाएगी। डिसजॉइंट किसको बोला जाएगा? जिसमें कोई भी कॉमन जो एलिमेंट है वो कॉमन ना हो, कॉमन नहीं है तो वो डिसजॉइंट है, और डिसजॉइंट के अंदर जो प्रोडक्ट है वो क्या हो जाती है हमारी? कम्यूटेटिव हो जाती है। यहाँ से नेक्स्ट आता है हमारे पास इसका, ये एक एग्जांपल दे दिया मैंने आपको, टू साइक्लिक परमुटेशन दे रखी है, फाइव तक दे रखा है, एफ ओ जी और जी ओ एफ इसका आप निकाल के दिखाएंगे। और ये क्वेश्चन आपके लिए मैं होमवर्क के लिए छोड़ रही हूँ, इसे आप सोल्व करके देखेंगे, ठीक है, कि यहाँ पे जो है एफ और जी की प्रोडक्ट करेंगे और मुझे इसका आंसर देंगे कि क्या आपका एफ ओ जी जो है वो इक्वल आ रहा है जी ओ एफ के, या फिर F O G is not equal to G O F के। तो आप बताएंगे कि ऑप्शन जो ए ठीक है या ऑप्शन बी ठीक है, ठीक है। तो इसका जो रिजल्ट है आप वो कमेंट बॉक्स में देंगे। प्रोडक्ट करनी आपको सिखा दी है, साइक्लिक आपको सिखा दिया गया है, तो इस एग्जाम्पल से आपकी पूरी रिवीजन हो जाएगी कि साइक्लिक को खोलना कैसे है, फिर उनकी प्रोडक्ट कैसे करनी है, और फिर आप ये जवाब देंगे कि एफ ओ जी हमारा इक्वल है या नहीं है। यहाँ से नेक्स्ट इसके बाद यहाँ से आ जाता है प्रोडक्ट ऑफ, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। यहाँ से ये जो है हमारे पास एग्जाम्स में हम देखते हैं कि इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है, क्योंकि परमुटेशन देने के बाद उसकी प्रोडक्ट पूछना थोड़ा लेंथी काम हो जाता है, बट प्रोडक्ट साइक्लिक देने के बाद उसे तोड़ना आसान है, ऑप्शन देने भी आसान है। तो इसका उल्टा क्वेश्चन कि परमुटेशन आपको दे रखी है, आपने उसके डिसजॉइंट साइक्लिक निकालने हैं कि टुकड़े कैसे करेंगे। तो सिंपल सी बात है भाई, एक एलिमेंट उठा लो और उसको फॉलो करवाते जाओ। तो देखें वन से स्टार्ट कर रही हूं, वन वन हमारा जा रहा है टू पे, then to लिख देंगे भाई। इसके बाद में टू जो है वो हमारा जा रहा है थ्री पे, तो इसके बाद हम थ्री पे पहुंच जाएंगे और थ्री वापिस वन पे, तो बन गया हमारा एक साइक्लिक कंप्लीट। नेक्स्ट जाते हैं, फोर फोर पे जा रहा है तो इसका हमारे पास कोई काम नहीं रह गया। अगला फाइव से स्टार्ट कर लेते हैं, फाइव जो है वो हमारा एट पे जा रहा है, एट जो है वो हमारा सेवन पे जा रहा है, सेवन हमारा नाइन पे और नाइन वापिस फाइव पे, सिक्स सिक्स पे जा रहा है तो उसका हमारे को कोई काम नहीं है। जो सेम पे जा रही है वो तो आइडेंटिटी है, कोई दिक्कत नहीं उसके लिए। बाकी जो है जिसे एलिमेंट फॉलो कर रहा है वो आप लिखेंगे। तो देख दिख रहा था हमको वन टू पे, टू थ्री पे एंड थ्री वापिस वन पे, वहीं रुक जाओगे। नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे, फाइव एट पे, एट सेवन पे आ रहा है, सेवन नाइन पे और नाइन वापिस फाइव के ऊपर। फिर से मैं आपको ये समझा रही हूँ कि जो साइक्लिक है वो कहीं से भी स्टार्ट की जा सकती है, कि आपने फाइव से चेक करना स्टार्ट किया, कोई जरूरी नहीं है भाई आप फाइव से स्टार्ट करें, आप यहाँ से सेवन से भी फॉलो कर सकते थे। सेवन जो है वो नाइन पे जा रहा है हमारा, नाइन जो है वो फाइव पे जा रहा है और फाइव हमारा एट पे, then eight जो है वो वापस सेवन पे। तो आप इसको इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। तो आपको इस चीज का स्पेशल ध्यान रखना है कि पेपर के अंदर उसने ऑप्शन क्या दिए हुए हैं, कहीं आप अपनी ही फॉलो कर लिया, अपना आंसर निकाल लिया और देख लिया कि नन ऑफ this, नहीं भाई नहीं मिल रहा मेरा, तो, तो उसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे कि वो आगे पीछे एलिमेंट दे सकता है, साइक्लिक कहीं से भी उठाई जा सकती है। तो इसके क्या टुकड़े हो गए हमारे पास, वन टू थ्री, और दूसरा हो गया हमारे पास seven nine five eight. Then और दोनों में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, इसलिए ये कौन सा हो जाएगा हमारा, डिसजॉइंट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ से इसके अंदर आपके DSSB ट्रिपल बी के अंदर हमारे पास जो है वो क्वेश्चन आया हुआ भी है और बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ऑर्डर ऑफ परमुटेशन। पहले हम डिग्री कर चुके हैं जो है परमुटेशन की, वहां पे हम क्या करा था हमने कि जैसे कोई परमुटेशन अगर हमें दी हुई है, कि परमुटेशन अगर हमारे पास एन की दी हुई है तो उसमें कितनी परमुटेशन बन सकती है, नंबर ऑफ परमुटेशन, तो वो हमने किया था एन कि ये हो जाएगी हमारे पास फैक्टोरियल। और डिग्री किसको बोला था, नंबर ऑफ एलिमेंट को। यहाँ से जो ये एन है ये इसकी हमारे पास डिग्री कहलाती है और एन फैक्टोरियल हमारे पास नंबर ऑफ परमुटेशन कहलाते हैं। अब साइक्लिक के अंदर वो आपसे ऑर्डर पूछेगा आपसे, तो ये क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे, इसको समझेंगे। ऑर्डर ऑफ परमुटेशन, जो साइक्लिक वो दी हुई है, छोटे-छोटे टुकड़े करके दिए हुए हैं, उसका ऑर्डर कैसे निकालना है। तो ऑर्डर निकालने के आपने क्या करने हैं, जैसे ही आपकी कोई भी साइक्लिक फॉर्म दी हुई है उसके छोटे-छोटे डिसजॉइंट निकाल लें, अपने ऑर्डर निकाल लें। तो पहले एक साइक्लिक लिख ली, दो लिख ली, ये एग्जाम्पल मतलब कि मैंने एक समझाना है, दो, ऐसे चाहे हमारे पास दस बन जाए, हमें कोई टेंशन नहीं है। हमारे पास सारों के ऑर्डर निकाल लेने हैं और उन ऑर्डर का क्या फाइंड आउट कर लेना है, हमने एलसीएम फाइंड आउट कर लेना है यहाँ से। ये चीज जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया है यहाँ पे, ऑर्डर ऑफ परमुटेशन निकालनी है, तो सबसे पहले तो इसके अंदर हमारे पास साइक्लिक फाइंड आउट करो। तो साइक्लिक ध्यान दो भाई, वन जो है वो सिक्स पे जा रहा है, वन जो है वो सिक्स पे जा रहा है, सिक्स हमारा टू पे जा रहा है भाई, और टू जो है वो हमारा फाइव पे जा रहा है, एंड फाइव वापिस वन पे। तो ये हमारे पास चार एलिमेंट आ गए इसके अंदर। फिर दूसरा साइक्लिक हमने किया जो थ्री और फोर पे जा रहा है। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो गया, पहले हम फर्स्ट साइक्लिक का ऑर्डर पता कर लेते हैं। ऑर्डर क्या होता है, सिंपल नंबर ऑफ एलिमेंट होता है, वन टू थ्री फोर। तो ये हमारे पास फोर आ गया। इसके अंदर एलिमेंट हमारे पास कितने थे, थ्री और फोर, दो एलिमेंट थे। तो चार और दो का क्या निकाल लोगे, एलसीएम निकाल लेंगे, और चार और दो का एलसीएम क्या हो गया हमारे पास, चार। तो इसलिए यहाँ से इसका जो ऑर्डर ऑफ परमुटेशन है वो हमारे पास कितना आ गया, फोर आ गया। यहाँ से degree of permutation and order of permutation में कंफ्यूज नहीं होना है हमने। डिग्री जो है सिंपल परमुटेशन के अंदर जिसमें टुकड़े नहीं है उसके अंदर डिग्री नंबर ऑफ एलिमेंट को दिखाती है हमारे पास। पर जब एक परमुटेशन के अंदर छोटे-छोटे साइक्लिक दिए हुए होते हैं उसका अगर आपने ऑर्डर निकालना है तो वहां पे आपको उनके सबके ऑर्डर निकालने, सिंपल समझेंगे, एक परमुटेशन है, सिंपल परमुटेशन है, कोई साइक्लिक नहीं बन रहा उसके अंदर, तो उसमें ऑर्डर और डिग्री एक बात कहला दी जाती है। बट अगर हमारे पास छोटे-छोटे साइक्लिक बने हुए हैं एक परमुटेशन के अंदर, तो उसका ऑर्डर अगर आपने निकालना है तो सबसे पहले आपको सारे साइक्लिक अलग करने पड़ेंगे, उन साइक्लिक के ऑर्डर फाइंड आउट करने पड़ेंगे, या डिग्री कह दो वो डिग्री होगी, और उनका एलसीएम लेना है। ये ध्यान रखेंगे, एलसीएम लेना है हमने, एलसीएम ले लेंगे और एलसीएम लेने के बाद जो आंसर आएगा वो हमारा हो जाएगा ऑर्डर ऑफ साइक्लिक परमुटेशन का। जब अब ये मैं आपको एक क्वेश्चन दिखाती हूँ यहाँ से, ये, ये क्वेश्चन था जो आपका 2018 के अंदर, अ, ये 21 के अंदर भैया थोड़ा सॉरी 21 के अंदर आया हुआ है। परमुटेशन का काफी सारा पोर्शन हमारा 21 के पेपर में आया हुआ है। इसमें से कुछ क्वेश्चन मैं आपको लास्ट वीडियो में समझा चुकी हूँ। अब ये हमारे पास था ऑर्डर ऑफ परमुटेशन, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, मुझे लगा ये जरूर आपको समझाना चाहिए क्योंकि बच्चे इसमें गलती करते हैं।
बनाए इसका साइक्लिक बनाओ, सबसे पहले भाई वन से स्टार्ट कर दो। वन जो है, ध्यान से देखें वन किस पे जा रहा है भाई आपका, फोर पे। देखें इसको, वन फोर के ऊपर जा रहा है आपका, फोर ढूंढो कहाँ पे है, फोर फाइव पे जा रहा है और फाइव वापिस वन पे, तो वहीं रुक जाएंगे। अब दूसरा साइक्लिक निकालो, टू से स्टार्ट कर लेते हैं। टू जो है वो हमारा वापिस सिक्स पे ही, बस सिंपल सिक्स वापिस टू पे, थ्री का कोई काम नहीं है, ठीक है। ऐसे लिखें तो सिंपल ये थ्री हो जाएगा हमारे पास, ये चीज यहाँ से। तो हमने क्या लेना है, इसका एलसीएम लेना है। तो एलसीएम अगर हम लें तो इसमें तीन एलिमेंट आ गए, इसमें हमारे पास दो आ गए, इसमें एक, और तीन दो एक का एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। बाय चांस की बात थी कि जो इसके अंदर जो एलिमेंट है, कई बच्चों के तुक्का भी बहुत अच्छा लगा होगा कि यहाँ से हमने वो एलिमेंट ही देख लिया, एक दो तीन चार पाँच छः, छह एलिमेंट है, तो ऑर्डर और डिग्री एक ही बात होती है, तो सिक्स पे अपन ने टिक लगा दिया। वो लकी रहे होंगे बच्चे जिनका ये आंसर ठीक हो गया होगा, बट हमें उसे सही तरीके से सही से समझना है। सिंपल परमुटेशन के अंदर डिग्री बोल दें, ऑर्डर, कोई दिक्कत नहीं रहती हमें, बट साइक्लिक परमुटेशन में ये चीजें अलग हो जाती है। साइक्लिक परमुटेशन के अंदर आपने सबसे पहले उसके साइक्लिक पार्ट करने हैं और साइक्लिक पार्ट करने के बाद उनका आपने एलसीएम लेना है यहाँ से। तो इस टाइप से हमारे पास परमुटेशन ग्रुप जो है उसके अंदर आपने मेन मेन जो पॉइंट्स है वो सारे क्लियर कर लिए हैं। छोटे मोटे थ्योरम्स हैं जिनका डायरेक्ट यूज हो जाता है, वो चीज हमारी पेंडिंग है। बाकी हमने यहाँ से पेपर के व्यू से जितना भी आज तक आया हुआ है वो हमने अच्छे से क्लियर किया है। परमुटेशन सीख लिया हमने, परमुटेशन को प्लस वन से ग्रेजुएशन को अलग किया, पर प्लस वन की परमुटेशन अरेंजमेंट सिखाती है, ये हमें मैपिंग सिखाती है। फिर हमने उसमें से उसकी कंपोजिशन, प्रोडक्ट को सीखा, इनवर्स को सीखा, आइडेंटिटी को सीखा। उसके बाद साइक्लिक परमुटेशन के ऊपर आए हम। साइक्लिक परमुटेशन के अंदर हमने डिसजॉइंट साइक्लिक्स को सीखा, साइक्लिक बनाना सीखा, साइक्लिक का इनवर्स करना सीखा और last most most important topic order of cyclic permutation के बारे में सीखे। ठीक है, इस तरीके से अपना ये लेक्चर खत्म होता है। जो मैंने आपको क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया है उसे जरूर से जरूर करके देखिए ताकि आपको पता चले कि आपने कितनी प्रैक्टिस या कितना आपको समझ आया है। Thank you.